हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Ayush और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे CLASS 9 का जो अध्याय छः है रेखाएँ और कोण, उसके बारे में। तो इस चैप्टर में हमें रेखा, किरण, रेखाखंड, बिंदु, कोण, कोणों के प्रकार, रेखाओं के प्रकार, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ना है। और ये चीज़ें जो है ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाती हैं क्योंकि इन सब चीज़ों का यूज आप आगे के चैप्टर्स में भी करेंगे। और ये जो चैप्टर है बहुत ही आसान चैप्टर है, समझने की चीज़ें इसमें ज़्यादा हैं। अगर आप इसे अच्छे से समझ लेंगे तो इसके क्वेश्चंस बनाने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। तो कोशिश की जाएगी कि इस चैप्टर को आप ज़्यादा से ज़्यादा समझ पाएँ। और इस वीडियो में मैं इस चैप्टर में जितने भी कंसेप्ट्स हैं, थ्योरी जो है, उसके बारे में डिस्कस करूँगा ताकि आपको ये ताकि आपको ये चैप्टर और ज़्यादा आसान लगे। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं इसी तरह की वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें इस चैप्टर में पढ़ना है रेखा के बारे में। तो रेखा क्या होती है? किसी भी बिंदु को अगर हम मिलाते हैं तो एक रेखा बनती है। तो देखिए, किसी भी दो बिंदु को मिलाने पर एक रेखा बनती है और रेखा का कोई भी अंत बिंदु नहीं होता है। तो ये रेखा जो है दोनों दोनों ओर से बढ़ाई जा सकती है, रेखा का कोई अंत बिंदु नहीं होता है। अब हम किसी रेखा को दिखाएंगे कैसे? तो रेखा को दिखाने के लिए हमें पहले इसको मार्किंग करना होगा और ए बी, तो ये हो गई रेखा ए बी। हम इसे लिखेंगे रेखा ए बी। तो हम इसे ऐसे लिखते हैं, ये है रेखा ए बी। उसके बाद आ जाते हैं किरण पे। तो किरण क्या होता है? किरण जो है वो रेखा का वह भाग है जिसका एक अंत बिंदु होता है। तो रेखा का वह भाग जिसका एक अंत बिंदु हो, तो एक अंत बिंदु और इस साइड से ये बढ़ाई जा सकती है। तो ये हो गई किरण। अब इसका हम नाम कैसे लिखेंगे? तो यहाँ मान लीजिए ए ले लिए और ये है बी, तो इसे हम लिखेंगे किरण ए बी। ये है किरण ए बी। रेखा को ऐसे दिखाएंगे, किरण को ऐसे दिखाएंगे। अब हम आ गए रेखा खंड पे। तो रेखा खंड किसे कहते हैं? तो रेखा का वह भाग जिसके दो अंत बिंदु हों उसे हम रेखा खंड कहते हैं। तो रेखा खंड जो है इसका हमेशा दो अंत बिंदु होगा और इसे हम दिखाएंगे रेखाखंड ए बी। तो ये है रेखाखंड ए बी। तो यहाँ हमने रेखा, किरण और रेखाखंड के बारे में पढ़ लिया। इसे हम कैसे दिखाते हैं ये भी हमने देख लिया। और आप अपने साथ कॉपी और पेन लेके बैठिए, क्योंकि ये सब जो डेफिनेशंस है ये हो सकता है कि आपके एग्जाम में आए, तो इन इन डेफिनेशंस को आप नोट कर लीजिए। तो रेखा, किरण और रेखाखंड के बारे में मैंने बता दिया। अब हम जानते हैं कोण के बारे में। तो कोण किसे कहते हैं? कोण एक ज्यामितीय आकृति है, वो कब बनती है? कोण तब बनता है जब दो किरणें एक ही बिंदु से प्रारंभ होती है। तो जब दो किरण जो है कोण हम किसे कहेंगे? जब दो किरणें एक ही बिंदु से प्रारंभ होगी। तो जब दो किरणें एक ही बिंदु से प्रारंभ हो रही है तो ये जो आकृति है ये कहलाती है कोण। अब कोण में क्या है, मान लीजिए ये कोण ए ओ बी है, हम इसे लिखेंगे कोण ए ओ बी। अब कोण में क्या होता है, इसकी दो भुजाएं होती हैं, भुजा ओ ए और भुजा ओ बी। यहाँ पर दो भुजाएं ओ ए और ओ बी, और इसका एक उभयनिष्ठ शीर्ष होता है इन दो, दोनों भुजाओं का। तो यहाँ पर भुजा जो है इसकी, कोण की दो भुजाएं जो हैं वो है ओ ए और ओ बी, तथा इसका जो शीर्ष है, इसका शीर्ष है वो है ओ। तो ये हो गया कोण। अब कोणों के बारे में आपने पहले भी पढ़ा होगा। कोण कितने प्रकार के होते हैं? कोण तीन प्रकार के होते हैं, न्यून कोण, अधिक कोण और समकोण। तो न्यून कोण हम किसे कहेंगे? न्यून कोण हम कहेंगे जिस कोण की माप जीरो डिग्री से अधिक और नब्बे डिग्री से, जिस कोण की माप जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री के बीच रहेगी वो कहलाएगा न्यून कोण। अब सम कोण किसे कहेंगे? तो सम कोण जो है, जिस कोण की माप नब्बे डिग्री हो वो सम कोण हो गया। और अधिक कोण किसे कहेंगे? अधिक कोण हम उस कोण को कहेंगे जिसकी माप नब्बे डिग्री से ज़्यादा रहेगा और एक सौ अस्सी डिग्री से कम रहेगा। तो नब्बे से एक सौ अस्सी डिग्री वाले कोणों को हम अधिक कोण कहेंगे। इसी प्रकार एक होता है ऋजु कोण। तो ऋजु कोण हम किसे कहेंगे? ऋजु कोण हम कहेंगे एक सौ अस्सी डिग्री के कोण को। तो एक सौ अस्सी डिग्री का कोण जो होता है उसे हम कहेंगे ऋजु कोण। अब एक चीज़ और है प्रतिवर्ती कोण। तो प्रतिवर्ती कोण किसे कहेंगे? अगर ये कोण है, अगर ये कोण ए ओ बी है तो हम इस कोण की बात करें, अगर हम कोण ए ओ बी कह रहे हैं, अगर हम लिखें प्रतिवर्ती कोण ए ओ बी, अगर हम लिखें प्रतिवर्ती कोण ए ओ बी, तो इसका मतलब हुआ कि हम इस कोण की बात कर रहे हैं। तो हमें पता है कि किसी भी बिंदु पे जो है वो तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनता है। तो प्रतिवर्ती कोण ए ओ बी को हम लिख सकते हैं, ये बराबर हो जाएगा तीन सौ साठ डिग्री माइनस कोण ए ओ बी। तो यहाँ पर हमने पढ़ा कि कोण किसे कहते हैं, कोण की भुजा और कोण का शीर्ष क्या होता है, न्यून कोण किसे कहते हैं, सम कोण किसे कहते हैं, अधिक कोण किसे कहते हैं, ऋजु कोण किसे कहते हैं और प्रतिवर्ती कोण किसे कहते हैं। तो यहाँ पर हमने रेखाओं के बारे में पढ़ लिया है और कोण के बारे में पढ़ लिया है। अब देखते हैं आगे इस चैप्टर में और क्या-क्या पढ़ना है।
आइए अब देखते हैं कि आसन्न कोण किसे कहते हैं। तो आसन्न कोण वह कोण होता है जिसका एक शीर्ष उभयनिष्ठ होता है, वो दो कोण जिसका एक शीर्ष उभयनिष्ठ हो और एक भुजा उभयनिष्ठ हो, और जो उभयनिष्ठ भुजा के अतिरिक्त जो दो भुजाएं होंगी वो उभयनिष्ठ भुजा के विपरीत ओर स्थित होनी चाहिए। यानी कि आसन्न कोण वह कोण हो गया जिसका एक शीर्ष उभयनिष्ठ हो, यानी अगर हम कोण ए ओ बी तथा कोण ए तथा कोण बी ओ सी को देखें, इन दो कोणों को अगर हम देखें, कोण ए ओ बी तथा कोण बी ओ सी, इन दो कोणों को अगर हम देखें तो इसकी, इसका शीर्ष ओ जो है ये उभयनिष्ठ है, तो शीर्ष जो है इसका वो उभयनिष्ठ है, इसका शीर्ष उभयनिष्ठ है, तथा इसकी एक भुजा जो है ओ बी, कोण ए ओ बी की भुजा ओ बी और कोण बी ओ सी की भी भुजा ओ बी, ये भुजा ओ बी जो है ये उभयनिष्ठ है। उभयनिष्ठ यानी कॉमन है, दोनों में है। तो इन दो कोणों में देखिए इसका शीर्ष और ये भुजा उभयनिष्ठ है, और इसके अतिरिक्त जो दो भुजाएं हैं ओ ए और ओ सी, ये दोनों भुजा ओ बी के विपरीत ओर स्थित है। तो हम कहेंगे कि कोण ए ओ बी तथा कोण बी ओ सी जो है वो आसन्न कोण है। तो हम कह सकते हैं कि कोण ए ओ बी और कोण बी ओ सी जो है वो आसन्न कोण है। इसी प्रकार अगर हम कोण ए ओ सी और कोण बी ओ सी को देखें तो क्या ये आसन्न कोण होंगे? ये आसन्न कोण नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि इसकी जो उभयनिष्ठ भुजा है वो है ओ सी, कोण ए ओ सी और कोण बी ओ सी की उभयनिष्ठ भुजा ओ सी जो है, और इसके जो अतिरिक्त जो दो भुजाएं हैं वो ओ सी के एक ही ओर स्थित हैं। तो ये जो हम कहेंगे कि कोण, कोण ए ओ सी तथा कोण बी ओ सी आसन्न कोण नहीं होगा, आसन्न कोण नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसकी जो भुजा उभयनिष्ठ भुजा ओ सी है उसके एक ही और इसके अतिरिक्त दो भुजाएं जो है वो स्थित है। तो हमने सीखा कि आसन्न कोण क्या होता है कि वो एक ही भुजा जो है उभयनिष्ठ होना चाहिए और एक शीर्ष उभयनिष्ठ होना चाहिए, और जो उसकी अतिरिक्त दो भुजाएं हैं वो उभयनिष्ठ भुजा के विपरीत और स्थित होने चाहिए। तो आसन्न कोण आप लोगों को समझ में आ गया। अब आगे हम लोगों को पढ़ना है रैखिक युग्म, शीर्षाभिमुख कोण। तो इन दोनों चीज़ों को आगे देखते हैं।
तो आइए अब देखते हैं कि रैखिक युग्म क्या होता है। तो रैखिक युग्म कहता है कि किसी भी एक सरल रेखा पर जो है वो 180 डिग्री का कोण बनता है। तो अगर कोई सरल रेखा है तो हम कहेंगे कि वहाँ 180 डिग्री का कोण बन रहा है। तो अगर हम यहाँ देखें कि ए ओ सी कोण, ए ओ सी जो है ये एक सरल रेखा है, तो इस, इसका मतलब ये हुआ कि ए ओ सी जो होगा इस कोण का मान 180 डिग्री होगा। अब अगर हम देखें तो कोण ए ओ सी दो कोणों का योग है, कोण, कोण ए ओ बी तथा कोण बी ओ सी, ये इन दोनों कोणों का योग है कोण ए ओ सी। तो अगर हमें दे दे कि ये x है, ये टू एक्स है और ये x है, और हमें पूछ दे कि x का मान क्या होगा, तो हम यहाँ रैखिक युग्म लगा सकते हैं। तो रैखिक युग्म से हम क्या लिखेंगे कि कोण टू एक्स प्लस एक्स ये दोनों जो होगा वो 180 डिग्री हो जाएगा, यानी थ्री एक्स इक्वल टू एक सौ अस्सी डिग्री। तो x जो हो जाएगा वो 180 डिग्री बटा तीन यानी कि 60 डिग्री के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से हम x का या किसी भी कोण का मान यहाँ पर हम आसानी से निकाल सकते हैं रैखिक युग्म का यूज करके, जो कि हमें बोलता है कि किसी भी सरल रेखा पर 180 डिग्री का कोण बनता है। और इसका उल्टा भी सत्य है कि यदि कहीं 180 डिग्री का कोण बन रहा हो तो वह एक सरल रेखा होगी। तो यानी अगर हमें दे दे कि कोण ए ओ सी बराबर 180 डिग्री है, तो हम ये क्लियरली बोल सकते हैं रैखिक युग्म के कारण कि कोण ए ओ सी अगर 180 डिग्री है तो ए ओ सी एक सरल रेखा होनी चाहिए, तभी यहाँ पर 180 डिग्री का कोण बन सकता है। तो इस तरह के क्वेश्चन जो है वो आपको किताब में बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। मैं इस वीडियो के अंत में कुछ एग्जाम्पल भी आपको सॉल्व कराऊंगा ताकि आपको पता चले कि किस तरह के क्वेश्चंस इस चैप्टर में आपको मिलने वाले हैं। आइए अब देखते हैं कि शीर्षाभिमुख कोण क्या होते हैं। तो शीर्षाभिमुख कोण क्या होते हैं? यदि दो रेखाएं प्रतिच्छेद करें तो जो आमने सामने का कोण होगा ये दोनों शीर्षाभिमुख कोण होंगे। तो यदि हम देखें ए, ए सी और बी डी, ये दो रेखाएं जो हैं वो प्रतिच्छेद कर रही हैं और इन दोनों रेखाओं में जो कोण शीर्षाभिमुख कोण के जो युग्म बन रहे हैं वो है कोण ए ओ बी तथा कोण सी ओ डी। पहला युग्म हुआ ये शीर्षाभिमुख कोण का, कोण ए ओ बी तथा कोण सी ओ डी। अब हो गया दूसरा युग्म जो बनेगा वो होगा कोण ए ओ डी तथा कोण बी ओ सी।
तो यहाँ दो युग्म बने हैं, कोण ए ओ बी तथा कोण सी ओ डी तथा कोण ए ओ डी और कोण बी ओ सी। अब एक रूल है कि शीर्षाभिमुख कोण जो होते हैं वो आपस में बराबर होते हैं। तो यहाँ हम लिख सकते हैं कि कोण ए ओ बी तथा कोण सी ओ डी बराबर है तथा कोण ए ओ डी और कोण बी ओ सी बराबर है। तो शीर्षाभिमुख कोण जो होते हैं वो हमेशा बराबर होते हैं। तो हमने शीर्षाभिमुख कोण के बारे में पढ़ लिया। अब आइए देखते हैं कि कुछ और चीज़ें जो इस चैप्टर में हमें पढ़नी है, जो कि इस चैप्टर के लिए इंपॉर्टेंट है। आइए अब देखते हैं कि यदि दो समांतर रेखाएं प्रतिच्छेद करें तो कौन-कौन से कोण बनते हैं और उनमें क्या रिलेशन होता है। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ दो रेखाएं प्रतिच्छेद करें और मैंने यहाँ कोणों के नाम दे दिए। तो सबसे पहले बनता है एकांतर कोण। तो यहाँ एकांतर कोण जो होते हैं वो जो होते हैं वो बराबर होते हैं। तो एकांतर कोण बराबर होते हैं, तो यहाँ एकांतर कोण किन्हें कहेंगे, कोण एक और कोण चार, ये एकांतर कोण है। तो हम ऐसा लिख सकते हैं कोण एक बराबर कोण चार होगा। उसके बाद और भी एकांतर कोण है यहाँ, जैसे कोण दो और ये अगर हम यहाँ इसे लिख दें कोण छः, तो कोण दो और कोण छः ये जो है ये एकांतर कोण है। तो इस तरह हम लिख सकते हैं एकांतर कोण जो होते हैं वो बराबर होते हैं। इसके बाद हो गया एक ही ओर के अंतःकोण, एक ही ओर के अंतःकोण। तो एक ही ओर के अंतःकोण हम किसे कहेंगे, जैसे कोण दो और कोण तीन। तो कोण दो और कोण तीन जो है ये एक ही ओर के अंतःकोण है, और हम जानते हैं कि एक ही ओर के अंतःकोण जो होते हैं वो संपूरक होते हैं। तो आइए देखते हैं कि संपूरक कोण और पूरक कोण किसे कहते हैं। तो पूरक कोण, पूरक कोण जो है ऐसे कोई भी दो कोण जिनका योग 90 डिग्री हो वो दोनों कोण पूरक कोण कहलाते हैं। जैसे अगर हम यहाँ देखें, इसे हम कोण एक बोलें और इसे कोण दो, और यदि कोण एक प्लस कोण दो बराबर 90 डिग्री हो गया तो हम कहेंगे कि ये दोनों एक दूसरे के पूरक कोण हैं। इसी प्रकार यदि किसी दो कोणों का योग 180 डिग्री हो तो हम उसे संपूरक कोण कहेंगे। यदि हम यहाँ देखें, यह है कोण एक, यह है कोण दो, और अगर कोण एक प्लस कोण दो बराबर 180 डिग्री हो तो हम कहेंगे कि कोण एक और कोण दो एक दूसरे के संपूरक कोण है। तो इसी प्रकार हम जानते हैं कि एक ही ओर के अंतःकोण जो होते हैं वो संपूरक होते हैं। तो हम लिख सकते हैं कि कोण दो प्लस कोण तीन ये दोनों जो होगा वो 180 डिग्री होगा। इसी प्रकार सम्मुख कोण, तो सम्मुख कोण में आ जाएंगे कोण एक और कोण तीन।
तो सम्मुख कोणों के युग्म के बारे में हम पढ़ेंगे। तो सम्मुख कोण किसे कहेंगे? कोण एक तथा कोण तीन जो है ये सम्मुख कोणों के युग्म है, यानी कोण एक कोण तीन सम्मुख कोण है। अगर हम यहाँ कोण सात लिख दें तो कोण दो और कोण सात ये हो जाएंगे सम्मुख कोण। तो सम्मुख कोण जो होते हैं वो भी एक दूसरे के बराबर होते हैं। तो हमने पढ़ा कि एकांतर कोण जो होते हैं वो बराबर होते हैं, एक ही ओर के अंतः कोण संपूरक होते हैं और सम्मुख कोण जो होते हैं वो बराबर होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शीर्षाभिमुख कोण भी है। तो अगर हम इसे कोण आठ लिख दें तो कोण तीन और कोण आठ शीर्षाभिमुख कोण होगा, क्योंकि ये दोनों रेखाएं प्रतिच्छेद कर रही हैं, तो कोण तीन जो होगा वो भी कोण आठ के बराबर होगा। इसी प्रकार हम यहाँ रैखिक युग्म का भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये एक सरल रेखा है, तो कोण तीन और कोण छः ये दोनों मिलके एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएंगे। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लगती हैं जो मैंने आपको पहले भी पढ़ाई हैं वीडियो में, और अभी भी कुछ चीज़ें हैं जैसे एकांतर कोण, एक ही ओर के अंतर कोण, सम्मुख कोण, ये सब चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखनी है, तब आपके इस चैप्टर में आप, आपसे क्वेश्चंस बनेंगे। तो आइए एक दो एग्जांपल्स देख लेते हैं कि इस चैप्टर में हमें किस तरह के क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। तो ये आपका क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में हमें बोल रहा है कि x, y तथा z ज्ञात करें। तो आइए देखते हैं कि क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो हमें सबसे पहले x निकालना है। तो x अगर हम देखें तो लिखेंगे आकृति में, अगर हम देखें कि x और ये कोण और ये कोण, ये दोनों शीर्षाभिमुख कोण है। शीर्षाभिमुख कोण के बारे में मैंने पहले बताया कि यदि दो रेखाएं प्रतिच्छेद करती हैं तो आमने सामने के कोण जो होते हैं वो शीर्षाभिमुख कोण होते हैं और ये दोनों बराबर होते हैं। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि कोण ई पी क्यू बराबर कोण ई पी क्यू बराबर कोण ए पी आर, और हमें यहाँ लिखना होगा शीर्षाभिमुख कोण, क्योंकि शीर्षाभिमुख कोण जो होते हैं वो बराबर होते हैं। ठीक है, तो ई पी क्यू जो है, कोण ई पी क्यू क्या है, कोण ई पी क्यू एक्स है और कोण ए पी आर जो है वो है साठ डिग्री। तो हमें पहला आंसर मिल गया, एक्स जो होगा वो साठ डिग्री होगा। अब यहाँ हम देखें कि वाई जो है वो इस कोण का एकांतर कोण है। अगर आप ध्यान दें तो एकांतर कोण के बारे में मैंने बताया था कि ये कोण और ये कोण एकांतर कोण होते हैं, उसी प्रकार ये कोण और ये कोण एकांतर कोण होगा, ये कोण और ये कोण एकांतर कोण होगा। तो यहाँ वाई जो है वो इस कोण का एकांतर कोण है। तो हम फिर से लिख सकते हैं कोण ए पी आर बराबर कोण, ये कोण है पी आर एस, क्यों ये दोनों एकांतर कोण है। तो कोण ए पी आर जो है वो क्या है, 60 डिग्री, और कोण पी आर एस जो है वो वाई है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि वाई जो है ये भी 60 डिग्री है। अगेन मेरा आंसर आ गया। अब मैं यहाँ सॉल्व कर रहा हूँ। देखिए इसके बाद हमें जेड देखना है। तो जेड क्या है, ये वाई का सम्मुख कोण है। अगर हम देखें तो जेड जो है ये वाई का सम्मुख कोण है। तो यहाँ अगर हम लिखेंगे कि कोण पी आर एस बराबर कोण पी क्यू एस, क्यों, यहाँ पर हम ब्रैकेट में लिख देंगे सम्मुख कोण। क्यों, क्योंकि ये दोनों आमने सामने कोण है, इसे हम सम्मुख कोण कहते हैं। और हमें पता है कि सम्मुख कोण जो होता है वो बराबर होते हैं। तो कोण पी आर एस क्या है, वाई है, और पी क्यू एस क्या है, जेड है। तो यहाँ हमें मिल गया कि जेड जो है वो वाई के बराबर है, और हमें यहाँ पता है कि वाई जो है वो 60 डिग्री है, तो इसीलिए जेड हमें मिल जा रहा है, ये भी 60 डिग्री होगा। तो यहाँ से हमने देख लिया कि किस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। आप एन सी ई आर टी या कोई भी बुक देख सकते हैं, वहाँ वहाँ पर आपको इसी तरह के क्वेश्चन मिलेंगे और इतनी थ्योरी से आपके सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। तो इस वीडियो को मैं यहीं तक रखता हूँ और आशा है कि आपने ये वीडियो पूरी तरह देखी होगी, अच्छे से समझ में आया होगा आपको। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आपको सब कुछ समझ में आया तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।